सबसे स्मार्ट लर्निंग चैनल ये है TRS clips Hindi. Subscribe करो, बेल आइकॉन क्लिक करो और जल्दी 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 सीखते जाओ। अभी कॉन्ट्रास्ट में मैं आपको PODCAST के बारे में पूछना चाहता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक शॉर्ट क्वेश्चन है, क्या आप PODCAST सुनते हो खुद?
हम्म।
आप PODCAST कंज्यूम करते हो?
मैं PODCAST कंज्यूम करता हूँ, पर मतलब मैंने पूरी ऐसे आज तक मिला के शायद तीस, पच्चीस, तीस PODCAST ही देखी होंगी। मतलब ये होता है कि
हम्म पर आप आपने कुछ गेन किया है उससे?
बहुत ज़्यादा गेन तो ऑब्वियसली आप करते हो। आप किसी की लाइफ के बारे में आपको कैसे पता चलेगा? देखो, पहले पुराने ज़माने में किताबें होती थी, <laughs> उसके बाद ऑडियो बुक्स आई।
हम्म।
अब ऑडियो बुक्स के बाद किसकी खुद की लाइफ है वो आपको अपने बारे में बताता है एक से दो घंटे के अंदर, और इन डेप्थ भी जा रहे होते हो। कुछ ऐसी चीज़ें जो यूजुअली आप नहीं बताओगे, शेयर नहीं करते, क्योंकि आपको लगता है कि यार ज़रूरत नहीं है इसकी, या पर्सनल है ये क्यों बताएं, पर शायद किसी के लिए वो इम्पोर्टेंट हो जर्नी में, तो वो पार्ट आपकी हाईलाइट हो रही होती है।
हम्म। हम्म।
डेफिनेटली PODCAST तो है।
हम्म।
मैं तो बच्चों को बोलता हूँ या तो डॉक्यूमेंट्रीज देखा करो, ऑनलाइन बैठे हो, PODCAST देखा करो, या ऑडियो बुक पढ़ा करो।
हम्म।
ये तीन चीज़ें जो कि आपको एक डायरेक्शन दे रही होंगी, जो जो चीज़ें ठीक लगे इकट्ठे करते जाओ।
हम्म। आपको लगता है PODCAST का फ्यूचर है इंडिया में? क्योंकि देखो TRS अभी इंडिया का नंबर वन PODCAST है and I am not sure, मैं न्यूट्रल हूँ, मैं नेगेटिव भी नहीं हूँ, पॉजिटिव भी नहीं हूँ इस चीज़ के बारे में, बट जो PODCAST की दुनिया है वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है इस चीज़ को लेकर कि नहीं अभी फ्यूचर PODCAST ही है, PODCAST डोमिनेट करेगा।
हम्म। hmm. हम्म। हम्म। हम्म।
I don't know, मैं न्यूट्रल हूँ, मैं बस इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मुझे मज़ा आता है।
हम्म।
मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ये पहली बार है जब हम इतनी ज़्यादा बात कर रहे हैं, मतलब मैंने आपसे फ़ोन पर बात करी है बट ऐसे हम पहली बार बात कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
ठीक है, साथ में रिकॉर्ड कर लेते हैं, रिलीज कर लेते हैं, उस पर्सपेक्टिव से मैं PODCAST बना रहा हूँ, बट PODCAST की दुनिया बहुत हाइप्ड है PODCAST को लेकर।
हम्म। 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 हम्म।
तो आपका ऑनेस्ट ओपिनियन क्या है एज अ कंटेंट क्रिएटर?
बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है इसमें, और वो आप मेरे से बेहतर जानते हो। और वो जो चीज़ है ना, वो आपको एक पॉइंट के बाद रियलाइज़ हो रही होगी जब आपने 1500 PODCAST, 2000 PODCAST के नंबर पे जब आप पहुंच चुके होगे, तब आपकी एक ऐसी हाइट होगी जब आपके काफ़ी सारे जो, चाहे हम Spotify ले लें या बाकी ले लें, वो आपको अपने प्लेटफॉर्म में आपके उसका कॉपीराइट रखने के लिए भी आपको बहुत एक अप्रिशिएटेड अमाउंट की दे रहे होंगे। साथ में कल को फ्यूचर में आपके पास ऑप्शंस हैं, हो सकता है आप कल को एक बहुत बड़ा टीवी शो होस्ट कर रहे हो। मुझे तो यूँ लगता है शायद आने वाले टाइम में टीवी ना हो, ऑनलाइन ही शोज हो, तो नेटफ्लिक्स पे एक शो बन रहा है तो उसके आप पोटेंशियल होस्ट बन सकते हो, अगर वो PODCAST रिलेटेड या सेंसिटिव सत्यमेव जयते टाइप चीज़ है तो आप एक पोटेंशियल कैंडिडेट होते हो उस चीज़ के लिए।
हम्म। हम्म।
तो पोटेंशियल तो है इस चीज़ में, ये तो मैं खुद भी बोलता हूँ। मैं तो यहाँ बच्चे होते हैं।
बट आपको लगता है मतलब अभी बहुत सारे Podcasts निकल कर आएंगे और लोग बनाते जाएंगे PodCasts, अब आपको क्या लगता है?
हम्म। जो बनाता जाएगा वो टिकेंगे। वो 1500 PodCasts किसने बनाई है हम ऑलरेडी जानते हैं, किसी ने जो अभी आई गेस 1600 PodCasts कर चुके हैं ऑनलाइन, राइट?
हम्म।
उनका मैं नाम भूल रहा हूँ, जो कर जो रोगन, राइट।
हम्म, हम्म। जो रोगन। हम्म।
तो उन्होंने अभी डील भी करी आई गेस एक रिसेंटली Spotify के साथ, मेरे को नंबर्स एग्जैक्ट याद, हाँ मेरे को याद थे, मैं बस नंबर्स बोल नहीं रहा।
हंड्रेड मिलियन डॉलर्स की डील है। हम्म।
सेवन हंड्रेड सी आर्स।
<laughs> मैं बोल देता हूँ, कैपिटलिस्ट से बात कर रहा हूँ।
तो वो पोटेंशियल तो है
हम्म। मैं अभी भी न्यूट्रल हूँ इस चीज़ को लेकर।
डेफिनेटली।
विराज मेरे को-फाउंडर बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक है।
हम्म। हम्म।
आई फील कि पता नहीं, मैं शायद इसलिए न्यूट्रल हूँ क्योंकि यूट्यूब करियर में टाइम बिताकर मैंने ये सीखा है कि जेन बना करो, स्टोइक बना करो।
हम्म।
मतलब आपके दिमाग को पॉजिटिव्स की वजह से भी नहीं हिलना चाहिए और नेगेटिव्स की वजह से भी नहीं हिलना चाहिए।
हम्म।
इसलिए शायद मैं सारे के सारे कंटेंट को, चाहे उसकी परफॉर्मेंस अच्छी हो या बुरी हो, मैं सारे के सारे कंटेंट को न्यूट्रल तरीके से देखता हूँ कि ठीक है अभी नेक्स्ट क्या कर रहे हैं, नेक्स्ट क्या कर रहे हैं।
हम्म। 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 अगर आप व्यूअरशिप के हिसाब से ही सारे कंटेंट देखने लग जाओगे तो एक पॉइंट पे हम क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे होंगे, जो कि चीज़ ख़राब है।
हम्म।
आपको यूँ देखना है एक पॉइंट के बाद क्या ये कंटेंट एज अ ब्रांड आपको प्लस कर रहा है या माइनस कर रहा है, फिर आप डिसाइड करते हो मैं ये चीज़ डालूंगा या नहीं। आज के दिन यार आप, आ, आपको पता है, मेरे को पता है एज अ क्रिएटर क्या चीज़ डालेंगे तो वो चीज़ शूट अप मारेगी, राइट?
हम्म। हम्म।
कि स्मॉल कंटेंट आज के दिन लार्ज कंटेंट से ज़्यादा शूट मारता है इन टर्म्स ऑफ व्यूअरशिप, पर हम उस चीज़ को जानबूझ के टैप नहीं कर रहे या कम से कम टैप करना चाहते हैं क्योंकि वो ब्रांडिंग के लिए अच्छा नहीं होता।
हम्म। हम्म। हम्म, हंड्रेड परसेंट। इसलिए मैंने हिंदी चैनल की शुरुआत गर्लफ्रेंड कैसे पटाएं वीडियो से स्टार्ट की थी।
हम्म।
अ, पर गोल हमेशा यही था कि मुझे एक्चुअली हिंदी PodCasts करने थे।
<laughs> हम्म। हम्म।
अ, मैं जो रोगन को बहुत ज़्यादा कंज्यूम करता था पहले, और मैं हमेशा यही सोचता था कि यार इंडिया में क्यों नहीं है ये।
हम्म।
फिर एक बार, अ, जब हमने PodCasts स्टार्ट किया, फिर मुझे पता चला कि शिट, इंडिया शायद रेडी नहीं है इस चीज़ के लिए।
हम्म। हम्म।
और सडनली लॉकडाउन की वजह से, मैं स्टैट्स बोल देता हूँ, हमें कुछ 400% या 450% का राइज मिला डाउनलोड्स में, PodCasts डाउनलोड्स में लॉकडाउन के दौरान, क्योंकि जब लोग बर्तन धो रहे होते थे, पोछा कर रहे होते थे, तो PodCasts सुनते थे।
हम्म। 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 हम्म।
एंड आई फील कि people found this new form of content, जो आप कह रहे थे कि आपको सीखने को मिलता है विदाउट रीडिंग, आपको किसी के माइंडसेट के बारे में, अ, पता चलता है विदाउट मीटिंग देम।
हम्म। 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 हम्म।
तो शायद यही चीज़ है, मतलब this is maybe what people enjoy.
हम्म। हम्म।
And I also feel कि जो बातें आप और मैं अभी अभी कर रहे हैं, शायद 25 years later, 30 years later तभी भी लोग ये इन चीज़ों को सुनेंगे कि, अ,
हम्म। हम्म। अरे यार वो बहुत अमेजिंग मोमेंट होगा तब पीछे मुड़ के हम अपने इनिशियल वीडियोस देखेंगे कैसे दो बच्चे बात कर रहे थे, देखो इनको।
हाँ, एड, अ, तब, तब के education मिनिस्टर और हेल्थ मिनिस्टर।
आ,
<laughs> नहीं पर
<laughs> बच्चे कमेंट में बोलेंगे नाप नाप लो थोड़ा।
<laughs>
बस अब अभी तो मेरे को बस पढ़ाना है, ग्यारहवीं बारहवीं करा दें पहले, वो बढ़िया।
नहीं, नहीं।